साल 2023 में कई घटनाएं हुई और बहुत सारी वास्तों में नहीं भी हुई लेकिन उनके बारे में सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म्स पर बताये गया ओल्ट नूस का ये यर एंडर वीडियो इन ही घटनाओं के बारे में है जो असल में हुई ही नहीं थी ओधारन के लिए नॉबल पुरिसकार समीती के डिप्टी लीडर आसले तोहे ने ये नहीं कहा था कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी शांति पुरिसकार के प्रवल दाविदार है देश के लगबग हर प्रमुक मीडिया आउटलेट्स ने तोहे को गलत तरीके से कोट किया और इस बारी में रिपोर्ट्स पब्लिश की 2023 के पहले महिने ही ओल्ट न्यूस ने छे बार मीडिया मिस रिपोर्ट को उजागर किया 10 जन्वरी को दिल्ली पुलीस के एक ASI की चाको मार कर हत्या करने की घटना के बाद मीडिया संगठनों ने आरोपी की पहचान महम्मत अनीश के रूप में की वही प्रॉपगेंडा आउटलेट सुदर्शन न्यूस ने उसे जिहादी कहा असल में आरोपी का नाम अनीश राज था और वो एक हिंदू था 12 तारीक को विवेक अगनी होत्रे द्वारा शेर किये गए एक जूठे दावे को मीडिया आउटलेट्स ने आगे बढ़ाने का काम किया कि दकश्मीर फाइल्स को आसकर के लिए शौटलिस्ट किया गया है 14 तारीक को टाइम्स नाव समेथ कई मीडिया चैनल्स ने पाकिस्तान में खादिय संकर दिखाने के लिए एक पुराना वीडियो चलाये था वही 16 तारीक को इंडिया टुडे एनाई और अन्यने पोखरा में यती एरलाइंस दुरगटना के वीजुल्स के रूप में 2012 के एक प्लेन क्रेश के तस्वीर शेर की इसके दो दिन बाद 18 जन्वरी को भी कई मेंस्ट्रीम मीडिया चैनल्स और पत्रकारों ने वाटरलू में दी गई पॉंगल दावत का वीडियो ये कहते हुए शेर किया कि ये दावत लंडन में रिशी शुनत ने आजित की थी और तो और 27 जन्वरी को एनाई समेत कई मीडिया संगठनों ने खबर चलाई थी कि 26 जन्वरी के मौके पर बिहार में पाकिस्तान का जंडा लहराए गया था जबकि पुलीस ने इन वाइरल दावों को खारिच किया था मीडिया मिस रिपोर्ट का सिलसिला पूरे साल भर ऐसे ही चलता रहा चाहे वो मोनुमाने सर को क्लीन चिट देने की गलत खबर हो या फिर मुंबई में वर्ल्ड कप फाइनल में दर्शको द्वारा हनुमान 40 गाने का फरजी दावा इन ब्रामक खबरों के अलावा मीडिया अपने मूल करतव्य यानी फैक्स बताने की करतव्य को पूरा करने में भी असफल रहा अमेरीका स्थित इन्वेस्टर रिसर्च फर्म हिंडन बर्ग ने 24 जनवरी 2023 को 32,000 शब्दों की एक रिपोर्ट पब्लिश की जिसमें गौतम अडानी के नेतरूत्व वाले अडानी ग्रूप पर दशिकों से स्टॉक में हेर फेर और अकाउंट की धोकाधड़ी में शामिल होने का आरोप लगाया गया इस बीच CNBC ने रिपोर्ट किया कि कमपनी को हिंडन बर्ग रिपोर्ट पब्लिश होने के एक हफते में 100 बिलियन से ज्यादा का नुकसान हुआ तकरीबन सारी मेंस्ट्रीम मीडिया चैनल्स ने 25 और 26 जन्वरी को हिंडन बर्ग पर रिपोर्ट नहीं करने का फैसला किया था हाला कि 2023 में टीवी न्यूज का सबसे लो पॉइंट रिपब्लिक टीवी की श्वेता त्रिपाथी का विपरजोई साइकलोन पर किया गया ये बुलिटिन था ये रिपोर्ट सिर्फ तथ्यों के हिसाब सही नहीं बलकि प्रेजन करने के मामले में भी अनुचित थी ओडिशा में 15 जून को टकराए साइकलोन के घंटों बाद एंकर ने स्टूडियो में छाता लेकर रिपोर्टिंग गी मानो वो तुफान में फसी हो इसका नतीज़ ये हुआ कि ये रिपोर्टिंग का क्लिप मजाग मन कर रह गया और ये दहिनिया भी था क्योंकि टीवी प और पर बजरंग दल के गौरव शकुद्वारा दो मुसलिम लड़कों की कथित हत्या पूरी देश में चर्चा का विशय बनी इस खबर के सामने आने के ठीक पहले और न्यूज ने इस घटना के मुख्य आरोप्यों में से एक मोहित यानि मोनु मानेसर के बारे में बताय थ कि मोनु गाड़ियों के माधियम से पीछा करने से लेकर हत्यारों का इस्तमाल कर अपना काम करता था और तो और मोनु के काम को स्थानी अधिकारी से लेकर भाजपाने ताओ और पत्रकारों का भी समर्थन था हलाकि दो मुसलिम युवकों की मौत की खबर सामने आने के बाद मोनु मानेसर को 12 सितंबर को गिरिफतार कर लिया गया था हमारी चानवीन में हमें ये भी पता चला कि इस मामले में दो और आरोपी रिंकु सैनी और श्रिकांद पंडित का बजरम दल से गहरा तालुक था वही हमने ये भी बताया कि हर्याडा में गौरक्षकों के पीछे बंदूग दारी गुरु आचार या आजाद सेंग एक प्रेरिश शक्ति के रूप में खड़े है वही फरवरी मार्च में सोशल मीडिया पर कई भ्रामक वीडियोस शेर किये गए और दावा किया गया कि तमिलनाडू में बिहारी मजदूरों पर हमले किये जा रहे है पुलीस ने कुछ मामले में केस दर्च कर कुछ की गृफतारी की और सोशल मीडिया पर भ्रामक जानकारी नहीं शेर करने को लेकर अपील भी की और पाया कि ये सारे वीडियोस असम्मंदिर खटनाओ के है लगबग उसी वक्त दैनिक भासकर की ये फर्जी क्लिपिंग शेर की गई जिसमें कहा गया था कि मार्च 20 तक हिंदी भाशी मजदूर तमिलनाडू छोड़ कर चले जाए अल्ड न्यूज ने दैनिक भासकर टाइम्स नाव नव भारत और टीवी नाइन भारत वर्ष की इस गलत खबर को भी उजागर किया कि बिहारी मजदूर पवन यादव और मोनु कुमार की मौत तमिलनाडू में बिहारी मजदूरों पर हमले का उदाहरन है जबकि असल में उनकी मौत का कारण कुछ और ही था 31 जुलाई को वी एचपी की एक शोबा यात्रा के दौरान हर्याणा की नू में सामप्रदाईक हिंसा भड़की थी हिंदुत्व नेताओं ने मुसल्मानों की हत्या का खुला आवाहन किया था ओल्ट न्यूज ने उत्रप्रदेश, हर्याना, उत्राखंड, मत्यप्रदेश, राजिस्थान, पंजाब, जारखंड और दिल्ली में ऐसे नफरत भरे भाशनों के 19 केस देखे कई बारतों पुलीस की मौजूदगी में गोली मारो सालों को और जब मुल्ला काटा जाएगा राम राम चिल्लाएगा जैसे नारे खुले आम लगाए गए हिंदुत्व नेताओं ने मुसल्मानों की हत्या का खुला आवाहन किया हर्यणा के नौ में हुई सांप्रदाइक हिंसा के बाद जी न्यूज ने एक मंदिर परिसर में राइफल से गोली दाखते एक शक्स को पुलीस बताकर एक वीडियो चलाया जाच में सामने आया कि वो शक्स पुलीस कर्मी नहीं बलकि आरेसेस से जुड़ा अशोक बाबा था तेलंगाना के गोशा महल निर्वाचन शेत्र से विधायक ती राजा सिंग का भढकाऊ भाशन देने का इतिहास रहा है अल्ट नियूज ने उनकी भाशनों को चार स्टोरीज की श्रिंखला में डॉक्यूमेंट किया 39 जन्वरे को मुंबई में हिंदू जन आकरोश मोर्चा में ती राजा सिंग ने मुसलिम विरोधी भावनाओं को भढकाया था साथ ही उन्होंने मुसल्मानों के खिलाव हिंसा और आर्थिक भहिशकार का आहवाहन भी किया ती राजा सिंग ने लातुर में शिव जयनती समारों में भी हिस्सा लिया था जहाँ उन्हों ने कहा कि शिवाजी महराच के बिना सभी हिंदूों का खतना कर दिया गया होता उन्हों ने हिंदूों को पुलीस की कारवाई का विरोध करने और अवजल के वनसिजों के खिलाफ खड़े होने के लिए प्रोचाहित किया टी राजा सिंग ने महाराश्रों में कई रैलियों में भी इसी तरह के नफरत भरे भाशन दिये Alt News ने सोलापुर, श्रीरामपुर, ओरंगाबाद और मलंगाड जैसे चार अलग-अलग जगाहों पर दिये गए उनके भाशनों को डॉक्यूमेंट किया Alt News की इस फोर्थ रिपोर्ट में हमने देखा कि 30 मार्च को हैदराबाद में राम नवमी शोबा यात्रा के भाशन में संबव अतह अब तक दिये गए भाशनों में सबसे ज्यादा नफरत थी उन्होंने मुसल्मानों का जिक्र करते हुए भद्धी टिपणियां की और अपशब्दों का इस्तिमाल किया इस्रेली में पहुँचे लोगों ने नाथुराम गोड से की तस्वीरे भी लहराई पॉलिस प्रडेक्शन उस हरामी को दिया अरे हमने हिंदु की बात करी तो सत्तर पे साथ दिन हमारे को जेल में डाल दिया अरे सर पर कफन बांग कर निकला हूँ बस अब मेरा एकी एक लक्ष है मेरे भारत देश का हिंदू राश्ति बनाऊंगा हाला कि देखने वाली बात ये है कि FIR और कानूनी नोटिस का सामना करने के बावजूद भी ती राजा सिंग ने नफरत भरे भाशन देना जारी रखा और फिलहाल वो एक विदायक भी है हेट स्पीच के मामलों को डॉक्यूमेंट करते हुए ऑल्टन्यूज ने सिyttमबर में राइट विंग इंफ्लूएंजर काजल हिंदुस्तानी को डॉक्यूमेंट किया था महराश्रो में 5 जनवरी को काजल हिंदुस्तानी ने हिंदु महिलाओ के लिए रेट काट की बार बार दोहराये जाने वाली थियरी की बारे में बात की थी जिसे पहले भी कई बार खारिज किया जा चुका है हमारी हिंदु लड़कियों को जब हम समझाने जाते हैं तो कहती है कि मेरा वाला अब्दुल ऐसा नहीं है मैं कहती हूँ कि अब्दुल हो या आफताब पड़िये इसने एक ही किताब आट अगस्त को गुजरात की एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी में भाषन देते हुए उन्होंने कहा हर गौरी को लगता है कि उसे एक शारुप मिलना चाहिए हर करीना को लगता है कि उसे एक सैफली खान मिलना चाहिए गुजरात में एक रैली में नफरत भरा वाशन देने के लिए 31 मार्च 2023 को काजन हिंदुस्तानी को गिरफ्तार कर लिया गया था दो जून को ओरिसा की बाला सौर में हुए ट्रेन हाथसे में कम से कम 228 लोगों की मौत हो गई शालिमार चैनने कोरो मंडल एक्सप्रेस के 10 से 12 डिब बे पटरे से उतर गए और बैंगलूरू हावडा सुपरफ्रास्ट एक्सप्रेस से टकरा कर दूसरे ट्रेक पर गिर गए इस हाथसे में एक मालगाडी भी शामिल थी लेकिन इस तबाही के कुछी घंटों बाद इसे सोशल मीडिया पर कमिनल रंग दिया जाने लगा कई यूजर्स ने हाथसे के जगा की तस्वीर शेयर कर दावा किया कि यहां एक मस्जित थी यानि लोगों ने इस घटना के पीछे मुस्लिमों के शामिल होने का दावा किया जबकि औल्ट नियूज ने चानबीन कर पाया कि ये इमारत असल में एक स्कॉन मंदिर था हाला कि इस दावे को सोशल मीडिया पर शेयर करने वालों में इसकॉन के उपाद्यक्ष राधा रमनदाश भी शामिल थे कुछ दिनों बाद ये दावा चलाया गया कि बहनागा बाजार रेल्वे स्टेशन का स्टेशन मास्टर एक शरीफ दुरगटना के बाद से फराड था औल्ट नूस ने इस दावे की सच्चाई सब के सामने लाई कि असल में अधिकारी का नाम S.B. मुहंती था और वो पूछताच में था वहीं और भी कई जूठे दावे इस घटना को लेकर एक शाजिस बताते हुए शेयर किये गए हिस्ट्री शीटर और पांच बार विदायक रह चुके अतिक एहमत और उनके भाई अश्रफ की प्रयागराज में 15 एपरिल को पुलीस के भारी बंदोबस्त के बीच गोले मार कर हत्या कर दी गई इस घटना का वीडियो फुटेज और चश्मदीत गवाहों ने दावा किया कि गोली चलाने वाले लोगों ने जैश्री राम के नारे लगाये थे राइट विंग यूजर्स ने इस दावे को गलत बताया हलाकि इस पूरे मामले में आल्ट न्यूस ने तफ्तीश की और पाया कि हकीकत में ये नारे लगाये गए थे वहीं इसी सिलसिले में ये फर्जी दावा भी चलाया गया कि अतिक एहमद और अश्रिफ फर गोली चलाने वाले अखिलेश यादव के समर्थक थे इस साल की सबसे दुर्भाग्यपूर्ण घटना मनिपूर से सामने आई जब दो महिलाओ को नगन कर घुमाने और उनके साथ छेड़ चाड़ करने का भयानक वीडियो वाइरल हुआ दिल को जगजोड देने वाली इस घटना की वज़े से भारत ने अन्यदेशों का ध्यान अपनी और खीचा हमने देखा कि इस घटना के बाद मनिपूर से जोड़ कर कई गलत दावे किये गए जैसे सबसे पहले न्यूज एजनसी एनाई ने दावा किया कि 38 सार के अब्दुल हिलिम को सामोहिक बलातकार मामले में गिरफतार किया गया इसके बाद इस घटना को सामप्रदाइक रंग दिया जाने लगा पुलीस ने साफ किया कि जब्रण वसुली के मामले में अब्दुल को गिरफतार किया गया था बाद में एनाई ने माफी नामा पोस्ट किया एक और मामले में पुलीस का विरोध कर रही नगनम हीला का वीडियो शेर करते हुए कहा जाने लगा कि मनिपुर में ऐसा किसी शाजिस के तहट किया जा रहा है जबकि ये वीडियो यूपी का था जहां चंदोली जिले में एक स्वतंत्र उमिद्वार की रूप में चुनाव लड़ने वाले सोनू किन्नर और मालती सोनकर नामक भाच्मा उमिद्वार के समर्थकों के बीच विवाध हुआ था इसी बीच असम के अकबार अमर असोग ने फ्रंट पेज पर एक रिपोर्ट छापी जसमें बताया गया कि में रोड पर एक युवा मैला की गोली मार कर हत्या कर दी गई अकबार में छपी स्क्रीनशॉट का वीडियो सोशल मीडिया पर भी मनिपूर का बता कर वाइरल हुआ जबकि ये घटना म्यानमार में हुई थी मनिपूर बीजेपी के प्रदेश उपाध्यक्ष चीदानंद सिंग और उनके बेटे की तस्वीर शेर कर ये गलत दावा किया गया कि ये कूके महिलाओ के साथ अन्याए मामले के आरोपी है जबकि ऐसा बिलकुल नहीं था चीदानंद सिंग की शिकायत पर साइबर क्राइम पुलीस ने मामला दर्श किया बीजेपी प्रभकता शहजाद पुनावाला ने टीवी नाइन भारत वर्श चैनल पर ये दावा किया कि मनमोहन सिंग ने अपने कारेकाल में नौर्थ इस्ट पर एक शब्द भी बोला होग तो वो अपना नाम बदल देंगे इनके आठ वर्श के कारेकाल में आठ हजार इंसिदेंस हुए जिसमें दो हजार से जादा लोग नौर्थ इस्ट के मारे गए एक शब्द मनमोहन सिंग के मुझ से निकला होगा तो मैं अपना नाम बदल दूँगा ये असाम से चुने हु किया था इस साल औल्ट नूज ने ये नोटिस किया कि कथि दक्षनपंथियों ने लव जिहाद कॉंस्पिरिसी थियरी के साथ मुसल्मानों को बदनाम करने के लिए अब्दुल नाम का खूब इस्तमाल किया जून के एक डीटेल्ड रिपोर्ट में हमने देखा कि सोशल मेडिया पर मजाग से शुरू होने वाला टैग मेरा अब्दुल ऐसा नहीं है का इस्तमाल अब मुखी धरा की मीडिया भी करने लगी है दवायर में रिसर्चर देवेश कुमार पर मंगण ब्योरा पेश करने का आरोप लगाते हुई पुलीस में शिकायत दर्च कराई थी और मैटर रिपोर्ट्स हटाने का फैसला किया था ओल्ट नियूज ने देवेश कुमार के पुराने पेशे की गहराई से जाच करने पर एक विस्तृत रिपोर्ट पब्लिश की जिसमें हमें हेल फेर जाल साजी और गलत दावों का एक पैटर्न मिला साल दोहजर तेईस के म मद्य में इंडिया बनाम भारत को लेकर खूब बहस छिड़ गई बीजेपी नेताओं का कहना था कि इंडिया नाम अंग्रे जोने रखा और नियूज ने इस टॉपिक पर यह डीटेल रिपोर्ट पब्लिश की हमने देखा कि बीजेपी का रोक भारत नाम को लेकर अचानक से बदला है पिछले कुछ सालों से बीजेपी द्वारा लाई गई योजनाओं के नाम डिजिटल इंडिया मेक इन इंडिया खेलो इंडिया स्टार्ट अप इंडिया आधी है और इंडिया बना भारत बहस के क्रम में इतिहास को भी ब्रामक तरीके से पेश किया गया Artificial Intelligence के इस दौर में जहां टेकनोलोजी का बोल बाला है वहां AI के इस्तिमाल से डीप फेक कंटेंट बनाना अब एक आम बात है पिछले साल एक्ट्रिस रश्मी का मंदाना का ये कथित वीडियो काफी चर्चाओं में रहा हला कि वीडियो में जारा पटेल नामक एक लड़की के चहरे को रश्मी का मंदाना के चहरे में बदला गया था ऐसे ही दिल्ले के जंतर मंतर पर विरोध प्रदेशन कर रहे पहलवान विनेश फोगाट बजरंग पुन्या और शाक्षी मलिक के हिरासत में लिये जाने के बाद मुस्कुरा कर सेलफी क्लिक करने की ये फोटो मई महिने में काफी शेर की गई थी हाला कि असली फोटो में ये पहलवान मुस्कुरा नहीं रहे है इसे AI के इस्तमाल से बदला गया है और AI जनरेटेड कंटेंट के और भी कई उदाहरन हमने स्क्रीन पर दिखाए है जैसे पिये मोदी और राहुल गांदी की ये तस्वीरे कोई कुदरत का करिश्मा नहीं बल ये राइट विंग यूजर्स ने इसराइल का खुले तोर पर समर्थन किया और मानवीय मुल्यों का ध्यान न रखते हुए इन्होंने पॉलिवूड नामक थ्योरे का आविशकार भी किया इस थ्योरे के मताबिक फिलिस्तिन के लोग सहानु भूती बटोरने के लिए घायल होने का नाटक कर रहे है इस एजंडा को सही करार देने के लिए इसराइल समर्थक यूजर्स ने काई फर्जी दावे भी किये और पुरानी तस्वीरे क्लिप्स इंटरनेट पर चलाई इसराइल के ऑफिशन हैंडल ने खुद ये तस्वीर शेर की और दावा किया कि ये के साथ इस बच्चे को भी एक डॉल बताया गया जबकि ये बच्चा मुहमध हानी अलजहर है जो इसराइली बंबारी में मारा गया था इसराइल ने एक और फर्जी दावा भी किया था कि गाजा में कफन में लिप्टी लाश ने अपना सिर हिलाया हाला कि डीटेल रिपोर जैसे सोशेल मीडिया प्लेटफॉर्म पर फर्जी कंटेंट शेर करने को लेकर बात सीमित नहीं है इसके अलावा ऐसे फर्जी या भ्रामक या फिर हेटफुल कंटेंट को लेकर ऐसे प्लेटफॉर्म की अपनी गाइडलाइन्स है अप्रेल महिने में आल्ट न्यूज ने डीटेल्ट स्टोरी पब्लिश की थी जिसमें हमने दिखाया था कि एक ही आईपी एड्रेस पर बनी 23 वेबसाइट से जुड़े फेस्बुक पेजों ने कैसे भाजपा का प्रचार और विपक्षी पार्टियों के खिलाफ दुष प्रचार के लिए विज्यापन पर रूपे खच किये हैं हाला कि हमारी इस रिपोर्ट के बाद ये वेबसाइट डाउन हो गए लेकिन बाद में वापस एक्टिव भी हो गए ओल्ट ने फेस्बुक पर ऐसे भी कई पेज देखे जो फेमस परसनालिटीज के नामों के गलत इस्तमाल से विज्यापन चला रहे ह और मैटा इसे लगातार नजर अंदाज भी कर रहा है ओल्ट न्यूज ने 2022 के गुजरात विधान सभा चुनाव में निर्वाचन आयोक के नियमों के उलंगन का खुलासा किया था इस इन्वेस्टिकेशन में ओल्ट न्यूज ने पाया कि सीम फूपेंद्र पटेल द्वार निर्वाचन आयोक को सौपे गए चुनावी खर्च में 30 लाग से ज्यादा के सोशल मीडिया विध्यापन के खर्च को ब्योरा नहीं दर्शाय गया था और भैचपा से जुड़े एक पेज द्वारा साइलेंट पीरियड के नियम का भी उलंगन किया था नया साल 2024 शुरू ह हो चुका है और ऑल्ट न्यूस की टीम एक नए जोस के साथ गलत जानकारी हेट स्पीच मीडिया वाच और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की जवाब देही के लिए अपना काम जारी रख एक बहतर इंफोमेशन एकोसिस्टम बनाने की और अग्रिसर है स्थार्ड़ काम जारी हेट स्थार्ड़ के लिए लिए स्थार्ड़ के लिए और मैंजय के लिए प्लेटभर के लिए गलत जारी है